आप देख रहे हैं लाइव सेवन।
नमस्कार, लाइव सेवन विशेष में आपका स्वागत है। मैं हूं ज्ञान रंजन। विशेष में आज हम चर्चा करेंगे गिरिडीह में महतो वार। जी हां, जिस तरह से गुरुवार को झारखंड मुक्ति मोर्चा ने अपनी पहली सूची जारी की और उसमें दो प्रत्याशियों के नाम की घोषणा की, एक जिस पर चर्चा गुरुवार को ही मैंने विशेष में की थी दुमका संसदीय सीट को लेकर, और दूसरी सीट जिसकी घोषणा झारखंड मुक्ति मोर्चा ने अपने प्रत्याशी की है वो है गिरिडीह संसदीय क्षेत्र, और वहां से उन्होंने आ, तीन बार के विधायक और पूर्व मंत्री मथुरा प्रसाद महतो को कैंडिडेट बनाया है, प्रत्याशी बनाया है। तो क्या होगा गिरिडीह का समीकरण? इस बीच ये भी बता दें कि ajsu पार्टी ने एनडीए के बैनर तले ajsu पार्टी ने वहां से चंद्रप्रकाश चौधरी को फिर से टिकट दिया है, फिर से उम्मीदवार बनाया है। और एक नया नाम जो इन दोनों नाम चंद्रप्रकाश और मथुरा दो के बीच में जो त्रिकोण बना रहा है गिरिडीह में, वो नाम है टाइगर जयराम महतो का। टाइगर जयराम महतो की एंट्री क्या कुछ गुल खिलाएगी गिरिडीह संसदीय क्षेत्र में, या फिर जय श्री राम मथुरा से निकले जय श्री राम जय श्री राम से जयराम तक आते आते जयराम फुस हो जाएंगे, या फिर क्या इन दोनों के बीच जो समीकरण बनेंगे उसमें जयराम महतो जिन मुद्दों को लेकर के आगे बढ़े राजनीति में आए हैं और पहली मर्तबा ही लोकसभा चुनाव से अपनी अपने सफर की शुरुआत कर रहे हैं सक्रिय राजनीति में, तो ये क्या क्या कुछ समीकरण बनेंगे, इन सारे विषयों पर हम चर्चा करेंगे, सारे विषयों के बारे में आपको हम बताएंगे और क्या फैक्टर काम करेगा जयराम का ये भी हम बताएंगे, और जयराम किस रूप में निकले और कैसे उन्होंने पिछले 2021-22 से कोविड के बाद से वो आंदोलन शुरू करते हैं और उसके बाद जो है सो महतो बेल्ट में खास करके वो अपनी एक छाप स्थापित करते हैं, अपना एक स्थान स्थापित बनाते हैं, तो वो क्या इफेक्ट गिरिडीह में लाने जा रहा है और आखिर जयराम ने गिरिडीह को ही क्यों चुना है चुनाव लड़ने के लिए, इन सभी विषयों पर हम आपसे चर्चा करेंगे, बताएंगे आपको। लेकिन पहले हम गिरिडीह संसदीय क्षेत्र के बारे में बता दें। गिरिडीह संसदीय क्षेत्र जो है वो अबरक और कोयला उद्योग के लिए जाना जाता है। अबरक और कोयला का क्षेत्र है वो, चाहे वो जो संसदीय क्षेत्र है वो बेरमो का एरिया हो, बागमारा का एरिया हो या टुंडी का एरिया हो, गिरिडीह लोकल गिरिडीह जो प्रॉपर टाउन है वहाँ का एरिया हो, कोयला है, अबरक है गिरिडीह में खास करके। तो कोयला और अबरक की चमक पर ये महतो जो तीन तीन महतो मैदान में उतरे हुए हैं, इन पर इस बार जनता का मुहर किसके साथ लगेगा, ये सारे विषय को मैं बताने जा रहा हूं। पहले मैं बता दूं कि गिरिडीह में सबसे पहले उन्नीस सौ बावन में नागेश्वर प्रसाद सिन्हा congress पार्टी से सांसद चुने गए थे। उसके बाद उन्नीस में काजी एम ए मतीन छोटा नागपुर संथाल परगना जनता पार्टी से चुनाव जीते। उन्नीस सौ बासठ में ठाकुर बटेश्वर सिंह स्वतंत्र पार्टी से चुनाव जीते। उन्नीस सौ सड़सठ में इम्तियाज अहमद congress पार्टी से चुनाव जीते। उन्नीस सौ इकहत्तर में चपलेंदु भट्टाचार्य congress पार्टी से चुनाव जीते। 1977 में रामदास सिंह जनता पार्टी से चुनाव जीते। 1980 में बिहार के पूर्व मुख्यमंत्री बिंदेश्वरी दुबे congress पार्टी से यहाँ से चुनाव जीते। उन्नीस सौ चौरासी में सरफराज अहमद congress पार्टी से चुनाव जीते, जो सरफराज अहमद अभी गांडे विधानसभा क्षेत्र से इस्तीफा देकर जो राज्यसभा के सांसद बने हैं, चुने गए हैं, चर्चा में आए थे कि वहां से कल्पना सोरेन चुनाव लड़ेगी, तो सरफराज अहमद एक बार उन्नीस सौ चौरासी में congress पार्टी से यहाँ से सांसद रह चुके हैं। उन्नीस सौ नवासी में रामदास सिंह bjp से चुनाव जीतते हैं। उन्नीस सौ इक्यानवे में स्वर्गीय विनोद बिहारी महतो, जो झारखंड आंदोलन के प्रणेता थे, वो jmm के बैनर तले यहाँ से चुनाव जीतते हैं। उन्नीस सौ छियानवे, उन्नीस सौ अंठानवे और उन्नीस सौ निन्यानवे में रविंदर पांडे bjp से चुनाव जीतते हैं। 2004 में टेकलाल महतो jmm से चुनाव जीतते हैं। 2009 और 2014 में रविंदर पांडे bjp से चुनाव जीतते हैं और 2019 में सीपी चौधरी ajsu यानी एनडीए समर्थित कैंडिडेट हैं। इसी समय 2019 में ही रविंदर पांडे सीटिंग एमपी थे, उनका टिकट काट के ajsu कोटे में यह सीट गई थी और चंद्रप्रकाश चौधरी को टिकट मिला था। चंद्रप्रकाश प्रकाश चौधरी ने अपने निकटतम प्रतिद्वंदी पूर्व मंत्री दिवंगत जगन्नाथ महतो को दो लाख अड़तालीस हजार तीन सौ सैंतालीस मतों से हराया था। ये तो इतिहास रहा कि इस इतिहास को अगर आप देखेंगे तो अगर झारखंड अलग राज्य बनने के बाद देखा जाए तो एनडीए की पकड़ यहाँ मजबूत है। एक मर्तबा झारखंड मुक्ति मोर्चा 2004 में स्वर्गीय टेकलाल महतो यहाँ से चुनाव जीते थे, जिनके पुत्र अभी हजारीबाग से जेपी पटेल भाजपा छोड़ congress में शामिल होकर चुनाव लड़ रहे हैं। तो ये स्थिति थी गिरिडीह संसदीय क्षेत्र की, जो अब तक कौन-कौन से सांसद हुए हैं। आखिर गिरिडीह में महतो वार क्यों चल रहा है? जो मैंने टाइटल दिया गिरिडीह में महतो वार, इसके पीछे मैं बता रहा हूं कि आप देखेंगे कि पिछले चुनाव से जगन्नाथ महतो महतो, उसके बाद चंद्रप्रकाश चौधरी, वो भी कुर्मी जाति से महतो, वो भी महतो वार के पीछे का वजह यही है कि गिरिडीह संसदीय क्षेत्र में आ, कई ऐसे विधानसभा क्षेत्र हैं जहां पर कि महतो आबादी डोमिनेटेड है, चाहे वो गोमिया हो, डुमरी हो, प्रॉपर गिरिडीह हो, टुंडी हो और बागमारा में भी कुछ क्षेत्र।
तो तीन जिले के दो दो विधानसभा क्षेत्रों से बना यह संसदीय क्षेत्र अगर आप देखें तो गिरिडीह से गिरिडीह और डुमरी दो दो विधानसभा क्षेत्र जो आते हैं वो गिरिडीह जिला से हैं। बेरमो और गोमिया दो बोकारो जिला से आते हैं। बागमारा और टुंडी धनबाद जिला से आते हैं। अगर आप देखेंगे यहाँ पर विधायकों की स्थिति क्या है, छह विधानसभा सदस्यों वाली इस संसदीय क्षेत्र में अगर विधायकों की देखें तो झारखंड मुक्ति मोर्चा का वर्चस्व कायम है। गिरिडीह सदर से झारखंड मुक्ति मोर्चा के सुदिव्य कुमार सोनू, टुंडी से मथुरा प्रसाद महतो जो कैंडिडेट हैं झारखंड मुक्ति मोर्चा के। इसके बाद अगर आप आगे बढ़ें तो डुमरी से बेबी देवी जो स्वर्गीय जगन्नाथ महतो की पत्नी हैं <clears throat> वो भी झारखंड मुक्ति मोर्चा से। एक बाघमारा सीट पर जो है वहाँ से डुल्लू महतो जो कांग्रेस bjp के कैंडिडेट हैं धनबाद संसदीय क्षेत्र से। उसके बाद जयरा जयमंगल सिंह जो कैंडिडेट हैं आपके, ये कैंडिडेट माफ़ कीजिएगा, जयमंगल सिंह, अनूप सिंह जो बेरमो से विधायक है और गोमिया से ajsu के विधायक चंद्र प्रकाश चौधरी। लेकिन तीन विधानसभा क्षेत्रों पर झारखंड मुक्ति मोर्चा का कब्जा है और एक पर कांग्रेस, एक पर भाजपा और एक पर ajsu का कब्जा है। लेकिन अंतर जो देखिए, वोटों का अंतर जो पिछले मर्तबा रहा था लगभग ढाई लाख के करीब वोटों का अंतर होता है, ये बड़ा अंतर होता है। अब सवाल उठ रहा है कि इस बार 2024 में क्या-क्या समीकरण बन रहे हैं। जातिगत आंकड़े को अगर आप देखेंगे तो ओबीसी बहुल इस क्षेत्र में ओबीसी की आबादी 35% से ज्यादा है। <clears throat> उसमें भी कुर्मी आबादी जो है वो 18% के करीबन है, 15 से 16% के करीब में जो आबादी है वो वैश्य की आबादी है। शेड्यूल कास्ट की भी आबादी कम नहीं है। शेड्यूल कास्ट की आबादी यहाँ पर जो आंकड़े मेरे पास आए हैं 14.7% है। मुस्लिम आबादी की अगर हम बात करते हैं तो 16.2% मुस्लिम आबादी है। शेड्यूल ट्राइब्स की बात करते हैं तो वो 10.27% है शेड्यूल ट्राइब्स की ट्राइब्स की आबादी है। जनरल कास्ट जो है सो वो भी 7-8% के करीब है यहाँ पर। तो अब सवाल ये उठ रहा है कि तीन महतों की लड़ाई में क्या कुछ समीकरण बैठेगा। क्या जयराम जो जेकेएलएम के तहत चुनाव, उनको चुनाव चुनाव आयोग ने झारखंडी खतियानी भाषा संघर्ष समिति जो उनका, जिसके बैनर तले वो आंदोलन कर रहे थे, जिसके बैनर तले साठ चालीस नहीं चलतो, 1932 खतियान आधारित खतियान लागू करना होगा, नियोजन नीति स्थानीय को देख के लगाना होगा, जो भी विस्थापित है उनको नौकरी देना होगा, <clears throat> कंपनियों में जो है सो विस्थापितों को शत प्रतिशत नौकरी मिले। इन आंदोलन के साथ जो बोकारो जिला में खास करके उभरे और उन्होंने धनबाद के बलियापुर से जाकर के स्वर्गीय विनोद बिहारी महतो के ऐसे जाके अपने आंदोलन की शुरुआत की थी, वो जयराम महतो क्या जिस रूप में वो उभरे थे, क्योंकि एक एक सभा में उनकी पचास पचास हजार से ज़्यादा की भीड़ देखी जा रही थी जब वो स्थानीय मुद्दे को लेकर के निकले थे, राजभवन के सामने घेराव किए थे, विधानसभा के सामने घेराव किए थे।
<clears throat> तो उसका इफेक्ट क्या इस चुनाव में देखने को मिलेगा, वो प्रतिबिंब दिखेगा इस चुनाव में, ये एक बड़ा सवाल है। या फिर जयराम महतो जो हैं वो महतो वोट काटने के लिए ही सिर्फ वहां खड़ा हुए हैं, ये भी उठेगा सवाल, क्योंकि <coughs> बार बार ये चीजें आ रही थी सामने, बार बार ये कहा जा रहा था कि जयराम महतो सुदेश महतो महतो लीडर बने हुए हैं, उसके काट के लिए अपने आप को प्रोजेक्ट कर रहे हैं महतो लीडर के रूप में। लेकिन जिस समय जगन्नाथ महतो का निधन होता है और उसके बाद विधानसभा का उपचुनाव होता है डुमरी में, उस समय भी ये बातें सामने आ रही थी जयराम महतो डुमरी से विधानसभा के लिए ताल ठोकेंगे, लेकिन वो वहां से खड़े नहीं हुए। और इस बार उन्होंने कई लोकसभा क्षेत्रों में अपने कैंडिडेट खड़े किए हैं, चाहे वो हजारीबाग हो, धनबाद हो या फिर कोडरमा हो, कई जगह से वो कैंडिडेट दे रहे हैं। तो क्या फैक्टर काम करेगा जयराम महतो का यहाँ पर, ये बड़ा सवाल उठ रहा है। क्या जिस रूप से वो उभरे थे वो उभार उनके चुनाव परिणाम में दिखाई देगा? अगर आप जातीय समीकरण की बात करते हैं तो मुस्लिम वोट न पहले bjp को मिलता था और न अब bjp को मिलने जा रहा है। तो 16 परसेंट वोट जो है सो उसमें सेंधमारी करने की हैसियत जयराम महतो की नहीं है, यानी वो 16 परसेंट वोट जो है इंडी गठबंधन यानी झारखंड मुक्ति मोर्चा को जाएगा, इसमें भी कोई दो राय नहीं है। लेकिन अगर हम बात करते हैं शेड्यूल कास्ट की, तो <clears throat> अगर आप पिछले चुनाव के इतिहास को, विधानसभा चुनाव के इतिहास को देखेंगे या लोकसभा के ही, शेड्यूल कास्ट का वोट जो है तो सबसे ज्यादा भाजपा के पक्ष में गया था। अगर विधानसभा में देखेंगे जो सीटें आरक्षित हैं शेड्यूल कास्ट के लिए, उसमें से सबसे ज्यादा सीटें भारतीय जनता पार्टी के पास है। तो शेड्यूल कास्ट का जो वोट है, शेड्यूल कास्ट का जो झुकाव है वो भारतीय जनता पार्टी की तरफ रहा है। राम मंदिर का जो मुद्दा उठा हुआ है, राम मंदिर का मुद्दा इसलिए इस संसदीय क्षेत्र में काम करेगा क्योंकि इस संसदीय क्षेत्र में जो है सो बराबर जो है सो जय श्री राम के नारे बड़े जोर शोर से लगते थे, गूंजते थे। ये भी इफेक्टेड होगा। तो मैंने कहा था कि क्या जय श्री राम के आगे टिक पाएंगे जयराम, ये भी सवाल खड़े होते हैं, ये भी सवाल उठते हैं। मथुरा महतो के साथ क्या है कि वो एक सज्जन व्यक्ति हैं, तीन टर्म से विधायक हैं, मंत्री रह चुके हैं हेमंत सोरेन, पिछले बारे में हेमंत सोरेन की सरकार में, <clears throat> तो अर्जुन मुंडा की सरकार में, माफ कीजिएगा, मंत्री रह चुके हैं। तो इस स्थिति में क्या है ये मथुरा प्रसाद महतो बड़ी चुनौती चंद्रप्रकाश चौधरी के लिए बन पा रहे हैं। लेकिन ये तभी होगा क्योंकि अगर महतो वोट का डिवीजन होता है तो <clears throat> उसके बाद जो वोट होते हैं, चाहे वो सामान्य श्रेणी के वोट हों, शेड्यूल कास्ट के वोट हों या ओबीसी के अन्य वर्ग, जादव और वैश्य समुदाय के जो वोट हैं, जो वैश्य समुदाय के काफ़ी मात्रा में लगभग कुर्मी के बराबर वोट हैं वैश्य समुदाय के, जादवों का भी वोट अच्छा खासा है इस संसदीय क्षेत्र में। ये क्या इफेक्ट डालेगा, इसका कितना इफेक्ट पड़ेगा, ये देखना होगा। और इसमें कितने ज़्यादा वोटों को अपने तरफ मथुरा प्रसाद महतो कर पाते हैं, ये उनके लिए एक बड़ी चुनौती है। शेड्यूल ट्राइब्स के वोट को अगर देखें, अगर आप मान के भी चलें कि शेड्यूल ट्राइब्स का अधिकांश वोट झारखंड मुक्ति मोर्चा को मिलता है, मुस्लिम वोट झारखंड मुक्ति मोर्चा को मिल जाता है, लेकिन ओबीसी में महतो को छोड़ करके जो अन्य वोट हैं उसका झुकाव अपनी ओर कैसे मथुरा प्रसाद महतो करते हैं, ये उनके लिए बड़ी चुनौती है। पिछले चुनाव में देखा गया था महतो वोट का बंटवारा पिछले चुनाव में भी हुआ था, जगन्नाथ महतो को भी महतो वोट मिला था, चंद्रप्रकाश चौधरी को महतो वोट मिला था, लेकिन ओबीसी के जो अन्य वोट थे वो बल्क में चंद्रप्रकाश चौधरी को मिले थे और नतीजा था कि वो ढाई लाख के करीबन वोट से चुनाव जीते थे। और इस बार जो राम मंदिर का मुद्दा छाया हुआ है, राम जय श्री राम के जो नारे लग रहे हैं, उसके बाद से एक और सीन बन रहा है। दूसरा, भारतीय जनता पार्टी ने जो गेम खेला है कि ओबीसी का जो जो भी सामान्य सीटें थी उसमें अधिकांश सीटों पर दो सीट को छोड़कर, दो तीन सीट को छोड़कर सभी पर जो है सो ओबीसी वर्ग को प्रत्याशी बनाया है। उसमें वैश्य समुदाय से दो दो प्रत्याशी बनाए हैं, वो हजारीबाग से मनीष जायसवाल हों या फिर धनबाद से ढुल्लू महतो हों। तो इसका भी जो है सो इफेक्ट पड़ेगा, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी अगर किसी एक समुदाय को टारगेट की हुई है, वोट टिकट दी है, तो वो इफेक्टेड होगा। दूसरा, मोदी लहर के सामने जैसा देखा गया चौदह में के चुनाव में, उन्नीस के चुनाव में कि झारखंड में पूरी तरह से विपक्षी दलों का सुपड़ा साफ हो गया था, <clears throat> तो वो लहर इस बार जिस तरह से इंडी गठबंधन में सीट शेयरिंग को लेकर के खिचखिच चल रहा है, अभी तक खिचखिच चल रहा है, या फिर नाम आते हैं तो उस, उस नाम को आज आने के बाद वो प्रत्याशी खुद मशक्कत कर रहे हैं, वहां पर जो है सो कोई नेता नहीं मिल रहा है, बड़ा नेता जो कि अभी से जा करके, कल्पना सोरेन हालांकि कल से काम करना शुरू है, हजारीबाग से वो अपना कार्यक्रम देना शुरू की है। कल्पना सोरेन कितना इफेक्टिव होंगी, क्योंकि ये तो तय मान के चलिए कि शिबू सोरेन और हेमंत सोरेन की तरह कल्पना सोरेन इफेक्टिव अभी नहीं हो सकती हैं। बाद के दिनों में वो कितने अपने आप को मजबूत कर पाती हैं, अपने आप को चमका सकती हैं, वो अलग की बात है। लेकिन जो चीज़ें स्पार्किंग जो देखी जाती थी गुरुजी के जाने के बाद या हेमंत सोरेन, उसके बाद हेमंत सोरेन ने जिस तरह से झारखंड मुक्ति मोर्चा की कमान को संभाला था, वो कितना इफेक्ट होता है। एनडीए के पास एक सबसे बड़ा नाम नरेंद्र मोदी का है, जो हर जगह जो है सो उस नाम के आगे, यानी मोदी की गारंटी जो है उसके आगे सभी कैंडिडेट जो है सो तन के खड़े हैं। <clears throat> लेकिन इधर कोई ऐसा नेता नहीं मिल रहा जो खुलकर गारंटी दे पाए।
इन सभी चीज़ों को देखने के बाद जो स्थिति बन रही है उसमें जयराम महतो खड़े तो हुए हैं, लेकिन इन दोनों के बीच में जयराम अपने आप को कैसे निकाल पाएंगे ये देखना दिलचस्प होगा। बहरहाल आज के विशेष में इतना ही। आप हमारे साथ जुड़े रहें, हमें लाइक करें, सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।
आप देख रहे हैं लाइव सेवन।